ओम गण श्री महागणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, नवरात्रि माँ दुर्गा की पूजा और उपासना का पर्व माना जाता है। वैसे तो साल में दो नवरात्रि को सबसे खास माना जाता है, पहली चैत्र नवरात्रि और दूसरी शारदीय नवरात्रि। इसके अलावा साल में दो बार गुप्त नवरात्रि भी आती है। पहला गुप्त नवरात्रि आषाढ़ मास में शुरू होता है। आषाढ़ मास की शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से आषाढ़ नवरात्रि शुरू होते हैं। शास्त्रों के अनुसार इन्हें गुप्त नवरात्रि कहा जाता है और मान्यता है तंत्र साधना की सिद्धि के लिए यह सबसे उपयुक्त समय होता है। इस साल गुप्त नवरात्रि यानी कि आषाढ़ गुप्त नवरात्रि 11 जुलाई दिन रविवार से शुरू हो गए हैं। ये 18 जुलाई को समाप्त होंगे। गुप्त नवरात्रि में माँ दुर्गा के 10 महाविद्याओं की आराधना की जाती है। इनमें माँ काली, माँ तारा देवी, माँ त्रिपुर सुंदरी, माँ भुवनेश्वरी, माता छिंदमस्ता, माँ त्रिपुर भैरवी, माँ धूमावती, माता बगलामुखी, माँ मातंगी और माँ कमला देवी शामिल हैं। दोस्तों, आषाढ़ नवरात्रि में साधु संत और साधक अपनी सिद्धि प्राप्ति के लिए माँ दुर्गा की पूजा और आराधना गुप्त रूप से करते हैं, इसलिए इन्हें गुप्त नवरात्रि कहा जाता है। ऐसा माना जाता है कि आषाढ़ नवरात्रि में गजब की शक्ति होती है। इस साल यह नवरात्रि रविवार को रवि पुष्य योग और स्वास्थ्य सिद्धि योग में शुरू हो रही है, इसलिए इस बार की गुप्त नवरात्रि में पूजा करने से मनचाहा वरदान प्राप्त होगा। जो भी लोग मनोकामना पूर्ति के लिए पूजा करेंगे उन्हें जरूर सफलता प्राप्त होगी। मान्यताओं के अनुसार कोई व्यक्ति अगर दुर्व्यसनों में फंसा हो, जैसे शराब, जुए इत्यादि की लत लगी हुई हो, किसी भी गलत संगत में पड़ा हुआ हो, चोरी इत्यादि कोई भी गलत कार्य करता हो, तो वह व्यक्ति खुद या उसके परिवार का कोई भी व्यक्ति उस व्यक्ति के आचरण को सुधारने के लिए इस मनोकामना से अगर गुप्त नवरात्रि का व्रत करते हैं तो उस व्यक्ति के आचरण में अवश्य ही सुधार आता है। गुप्त नवरात्रि की कथा के अनुसार गुप्त नवरात्रि के व्रत करने से माता रानी की कृपा से दुर्व्यसनों, बुरी संगत से छुटकारा मिलता है और आचरण अच्छा होता है। दोस्तों, गुप्त नवरात्रि माता रानी के पूजन के साथ ही उपाय और टोटके करने के लिए भी बहुत ही खास मानी जाती है। कहा जाता है गुप्त नवरात्रि के दौरान जातकों को अपनी राशि के अनुसार कुछ उपाय अवश्य करने चाहिए। हिंदू मान्यताओं के अनुसार यह उपाय करने से माँ दुर्गा के 9 स्वरूपों और 10 महाविद्याएं प्रसन्न होती हैं।
और अपने भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूर्ण करके भक्तों की सभी समस्याओं को दूर करती हैं। तो आइए दोस्तों जानते हैं गुप्त नवरात्रि में राशि के अनुसार क्या उपाय करने चाहिए। कौन सी ऐसी चीज है जो गुप्त नवरात्रि में माता रानी को अर्पित करने मात्र से ही जीवन के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं और माता रानी की कृपा से मनचाहा वरदान प्राप्त होता है। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। मेष राशि के जातक गुप्त नवरात्रि में स्नान आदि करने के पश्चात मां महाकाली को उड़द की दाल अर्पित करें और धूप दीप जलाकर पूजन करें। पूजन के पश्चात यह उड़द की दाल किसी गरीब जरूरतमंद महिला को दान करें। इस उपाय को करने से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी तथा धन की कमी नहीं रहेगी। मां काली की कृपा से समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। वृषभ राशि के जातकों को गुप्त नवरात्रि में मां महाकाली को कनेर के फूल अर्पित करने चाहिए। माना जाता है मां महाकाली को कनेर के फूल अर्पित करने से अनेक प्रकार के मानसिक विकारों से छुटकारा मिलता है, मन शांत रहता है। मां महाकाली की कृपा से दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाता है। मिथुन राशि के जातक आप मां महाकाली को दो साबुत फूल वाली लौंग अर्पित करें और मां का पूजन करें। पूजन के पश्चात इन लौंग को प्रसाद स्वरूप आप अपने पास रखें। अगर आप किसी ऑफिस में जॉब करते हैं तो ऑफिस में दराज में रखें, व्यापार स्थल पर आप इसे अपने गले में रखें। आप विद्यार्थी हैं तो अपनी पढ़ाई का जो सामान आपका जहाँ रखा है वहाँ पर आप इन लौंग को रखें। गृहिणी हैं तो अपनी रसोई घर में रखें। ऐसा करने से माँ महाकाली की कृपा से जीवन में आने वाली परेशानियां दूर हो जाएंगी और बिगड़े कार्य बनने लगेंगे। कार्यों में आ रही रुकावट दूर होंगी। कर्क राशि के जातक आप माँ महाकाली का पूजन करें। पूजन के दौरान छह लौंग अब माँ महाकाली को अर्पित करें और पूजन करने के पश्चात माँ के सामने ही कपूर रखकर इन लौंग को जला दें। ऐसा करने से आपके जीवन में आ रही परेशानियां भी इन लौंग के साथ जलकर नष्ट हो जाएंगी और जीवन में सकारात्मकता बनी रहेगी। सिंह राशि के जातक जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए, पढ़ाई नौकरी में अव्वल आने के लिए आप गुप्त नवरात्रि में मां महाकाली को तेज पत्ता अर्पित करें और पूजन के पश्चात इस तेज पत्ते को आप अपने साथ रखें।
आप अपने पढ़ाई के स्थान पर इसको रख सकते हैं या व्यापार स्थल पर, या फिर आप इसे अपने पर्स में रखें। ऐसा करने से माँ महाकाली की कृपा बनी रहेगी और संकटों से छुटकारा मिलेगा। कन्या राशि के जातक आप माँ महाकाली का गुप्त नवरात्रि में पूजन करें। पूजन के दौरान पांच साबुत फूल वाली लौंग माँ महाकाली को अर्पित करें और कपूर रखकर इन लौंग को जलाकर आप माँ की आरती करें। इस उपाय को करने से माँ महाकाली की कृपा से दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाएगा और आप निरोगी बने रहेंगे। तुला राशि, अगर आप अपने जीवन में आने वाली परेशानियों से तंग हो चुके हैं तो गुप्त नवरात्रि के दौरान माँ महाकाली का पूजन करते समय उन्हें पीपल का पत्ता अर्पित करें और पूजन के पश्चात इस पीपल के पत्ते को आप वापस ले जाकर पीपल वृक्ष के नीचे रखाएं। ऐसा करने से जीवन में आने वाली परेशानियां दूर हो जाएंगी और मनचाहा वरदान प्राप्त होगा। वृश्चिक राशि के जातक गुप्त नवरात्रि के दौरान माँ महाकाली को पानी वाला जटा वाला नारियल अर्पित करें, फिर उसे किसी गरीब या जरूरतमंद व्यक्ति को दान करें। ऐसा करने से माँ महाकाली का आशीर्वाद आप पर बना रहेगा और आपके जीवन में धन से जुड़ी सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी। धनु राशि के जातक नवरात्रि में रोजाना माँ महाकाली की पूजा सच्ची श्रद्धा से करें। पूजन से पहले माँ महाकाली को जल से स्नान कराएं और पूजन के पश्चात उस स्नान कराए हुए जल का आप अपने पूरे घर में हर जगह छिड़काव करें और अपने ऊपर भी छिड़काव करें। ऐसा करने से आपके घर का वातावरण शुद्ध रहेगा तथा घर के सदस्यों के बीच में प्यार बढ़ेगा। घर से नकारात्मक ऊर्जा नष्ट हो जाएगी और घर में सुख समृद्धि आएगी। मकर राशि के जातक आप गुप्त नवरात्रि में माँ महाकाली को काजल अर्पित करें और गुप्त नवरात्रि के बाद आप इस काजल को प्रसाद स्वरूप इस्तेमाल करें। अपनी आंखों में लगाएं या नजर के टीके की तरह अपने कान के पीछे लगाएं। ऐसा करने से आप बुरी नजरों से बचेंगे। माँ महाकाली प्रसन्न होंगी और कष्टों से छुटकारा मिलेगा। कुंभ राशि के जातक आप सरसों के तेल का दीपक जलाकर माँ महाकाली का पूजन करें। ऐसा करने से माँ महाकाली की कृपा से आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। रोजाना संध्या काल के समय दीपक जलाकर आप माँ की आरती अवश्य ही करें। मीन राशि के जातक आर्थिक स्थिति में सुधार लाने के लिए गुप्त नवरात्रि के दौरान माँ महाकाली को मौसमी फल चढ़ाएं और फिर बाद में इन फलों को आप किसी गरीब जरूरतमंद बच्चों को दान कर दें।
ऐसा करने से माँ महाकाली की कृपा से आर्थिक स्थिति में सुधार होगा, साथ ही कष्टों से छुटकारा मिलेगा। दोस्तों, गुप्त नवरात्रि के दौरान अपनी राशि के अनुसार यह चीजें माँ महाकाली को अर्पित करने से माँ महाकाली की कृपा और आशीर्वाद तो प्राप्त होता ही है, साथ ही मनचाहा वरदान मिलता है। माँ महाकाली अपने भक्तों के सभी कष्टों और संकटों को दूर करती हैं। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें, जिससे वह भी इसका लाभ प्राप्त कर सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें और इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। Thanks for watching. Radhe Radhe.